Hello friends, welcome to veterinary classes YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो को आप पूरा एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं जो Tetanus बीमारी होती है पशुओं में, तो वो किन किन स्पीसीज़ को सबसे ज़्यादा ग्रसित करती है और इसी के साथ इसके पशु में क्या कारण है, किस वजह से होती है, कैसे आपको डायग्नोस करना है, क्या इसमें सिम्टम है और क्या इसमें एनिमल में उपचार करना है। तो ये सब कुछ हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा अगर आप इस बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं। और इसी के साथ अगर आप veterinary classes यूट्यूब चैनल पर नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में जो बेल आइकन होता है उसको भी दबा लें, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाता है, जिससे आप वीडियोस को देख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, तो व्हाट्सएप ग्रुप को भी आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सो दोस्तों, ये जो Tetanus डिजीज़ है, सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि ये जो डिजीज़ है ये किन किन स्पीसीज़ को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। तो गाइज़, ये जो बीमारी है ये जो हमारी गौवंशीय होती है, यानी कि कैटल में, ठीक है, उसके बाद जो भेड़ बकरियां होती है, गोट शीप में, ठीक है, और हॉर्स और पिग्स में, तो इन स्पीसीज़ में ये जो Tetanus है ये बहुत ज़्यादा फैलता है और घोड़े में बहुत ज़्यादा इस बीमारी को देखा गया है, ठीक है। और इसी के साथ ये ह्यूमन यानी कि मनुष्य को भी प्रभावित करती है, तो इस बात का भी आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो अब हम बात करते हैं कि यह किस वजह से होती है, यानी कि कैसे ये फैलती है और किस वजह से ये होती है। तो इसमें जो क्लोस्ट्रीडियम टेटेनाई जो कीटाणु होता है, ठीक है, इस वजह से जो है, इस जीवाणु के कारण, इस कीटाणु के कारण जो है ये बीमारी फैलती है, ठीक है। तो इसका जो ट्रांसमिशन है वो एनिमल में किस तरीके से होता है, किस वजह से ये पशु को ये अफेक्ट करता है, ठीक है। तो दोस्तों, पशुओं में क्या होता है कि कहीं पर घाव हो जाता है, ठीक है, या फिर पशु को कई बार सर्जरी के दौरान कोई घाव हो जाता है, या फिर पशु को जब कास्ट्रेशन की जाती है बुल की या फिर जो होते हैं, ठीक है, तो जब कास्ट्रेशन करने के दौरान कई बार क्या होता है कि चोट लग जाती है, ठीक है, वहाँ पर घाव बन जाता है और हम ध्यान नहीं देते हैं। इसी के साथ कई बार जो है कोई ऐसी कंडीशन आती है जहाँ पर पशु की टांग को, पूंछ को काटना पड़ता है। यानी कि दोस्तों सीधी सी बात यह है कि अगर किसी भी वजह से एनिमल के शरीर में कोई घाव है तो उसमें ये जो बेसिलस टेटनी या फिर क्लोस्ट्रीडियम टेटनी है, ठीक है, इसके ये जो कीटाणु हैं ये फिर उस घाव की सहायता से पशु के शरीर में प्रवेश करते हैं और फिर ये जाकर पशु को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इस वजह से एनिमल में ट्रांसमिशन होता है इसका, यानी कि शरीर में अगर किसी भी तरीके का घाव है और उसकी प्रॉपर ड्रेसिंग समय पर नहीं हो रही है और वहाँ पर ये कीटाणु अफेक्ट करेगा तो फिर आपके पशु को जो है Tetanus नामक का ये रोग हो जाएगा। और यह एक वायरल इन्फेक्शन होता है, आप इसे वायरल डिजीज़ भी कह सकते हैं क्योंकि यह पशुओं में फैलने वाली एक वायरल डिजीज़ है, ठीक है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जब ये हमारे पशु को प्रभावित करता है तो पशु में क्या लक्षण देखने को मिलते हैं जिससे आप पता कर सकते हैं कि पशु में Tetanus हुआ है। तो इसका सबसे जो मेन लक्षण ये है कि अगर आपके पशु में कहीं घाव हुआ है और उसकी प्रॉपर ड्रेसिंग नहीं है तो उस वजह से वो जो एरिया होगा घाव का उसमें स्वेलिंग आ जाएगी, ठीक है। और इसी के साथ पशु का जो जबड़ा होता है, ठीक है, पशु जबड़ा पूरी तरह से नहीं खोल पाएगा, यानी कि पशु का जबड़ा बंद हो जाता है, ठीक है। पशु को अगर आप कुछ भी दाना चारा खाने के लिए देते हैं तो पशु उसको बिल्कुल भी नहीं खा पाएगा, ठीक है, क्योंकि पशु का जबड़ा जो है बिल्कुल पूरी तरह से इसमें बंद हो जाता है, ठीक है। ये जो लक्षण है ये फिर लास्ट स्टेज का लक्षण आपको देखने को मिलता है। इसी के साथ पशु को सांस लेने में दिक्कत आती है और पशु की जो मसल्स होती हैं यानी कि पूरे शरीर में अकड़न जैसी एनिमल में हो जाती है और मसल्स में काफ़ी ज़्यादा पेन, पूरे शरीर में पशु को भारी पेन से गुजरना पड़ता है, ठीक है। और इसी में जो फीवर होता है वो नॉर्मल या फिर थोड़ा सा इंक्रीज़ देखने को आपको मिल जाता है, ठीक है। और इसी के साथ पशु खाना पीना सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत करता है, ठीक है। तो ये जो लक्षण हैं ये पशु में Tetanus यानी कि Lockjaw डिजीज़ के लक्षण हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें घोड़े में, जो घोड़े में मेन लक्षण होता है तो घोड़ा जो है अपनी पूंछ बार बार उठाता रहता है बिना किसी वजह से, यानी कि तो इस वजह से आपको देख सकते हैं कि Tetanus में जो घोड़ा है वो बार बार अपनी पूंछ उठाते रहता है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कि किस तरीके से इसको डायग्नोस करना है। तो गाइज़ ये जो सिम्टम है, ठीक है, तो बॉडी की कंडीशन को देखकर, ठीक है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पशु में ये जो बीमारी है Tetanus यानी कि Lockjaw, तो इस तरह से आप पशु में इसको डायग्नोस कर सकते हैं सिम्टम के आधार पर बिल्कुल ईजिली, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं ट्रीटमेंट की कि इसमें क्या ट्रीटमेंट पशु में दिया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो यही है कि अगर पशु के शरीर के किसी भी भाग में किसी भी प्रकार की अगर इंजरी है, घाव है और उसकी प्रॉपर ड्रेसिंग नहीं है, वहाँ पर इन्फेक्शन हो गया है, तो प्रॉपरली उस घाव की ड्रेसिंग करनी चाहिए। और पशु की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है, ठीक है, तो पशु की आपको डेली जब तक घाव पूरी तरह से ठीक नहीं हो जाता है तो प्रॉपरली पूरी तरह से एनिमल की घाव की ड्रेसिंग करनी है। एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन डेली लगाना है और जिस तरीके से नॉर्मली घाव की ड्रेसिंग की जाती है तो उसी तरीके से आपको घाव की ड्रेसिंग करनी है, ठीक है। और इसी के साथ दोस्तों आपको जो एनिमल है उसको एक सभी पशुओं से अलग रखना है जो कि अफेक्टेड एनिमल है। खुले वातावरण में भी आप रख सकते हैं, यानी कि एकांत स्थान पर रखें, ठीक है। और इसी के साथ दोस्तों आपको क्या करना है कि जो पेनिसिलिन ग्रुप की एंटीबायोटिक आती है तो पेनिसिलिन ग्रुप की एंटीबायोटिक पशु को आपको देनी है। वो फिर डोज आपको पशु की कंडीशन के हिसाब से जो है आपको देनी है और इंट्रामस्कुलर रूट के द्वारा पेनिसिलिन ग्रुप की जितनी भी एंटीबायोटिक्स होती हैं वो उपयोग में लाई जाती है, ठीक है। तो इसी के साथ आप अपने एनिमल में जो Tetanus एंटीटॉक्सिन है उसको दे सकते हैं। एक लाख से दो लाख यूनिट आप सबकट से या फिर आईवी रूट से एनिमल में दे सकते हैं। और इसी के साथ फ्लूइड थेरेपी भी, अगर पशु की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है तो फ्लूइड थेरेपी भी दी जाती है, ठीक है। और जो B complex with liver extract यानी कि बी कम्प्लेक्स इंजेक्शन आता है बेलामाइल का, वो भी आप 10 से 15 एम एल इंट्रामस्कुलर रूट के द्वारा अपने एनिमल को दे सकते हैं, ठीक है। तो ये बीमारी पशु में बहुत गंभीर है और लास्ट में इसमें क्या होता है कि घुटन होने की वजह से पशु की डेथ हो जाती है Tetanus Lockjaw डिजीज़ में। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और veterinary classes यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इस बीमारी के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो डिस्क्रिप्शन में आप comment कर सकते हैं। धन्यवाद।